नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति के खिलाफ बहत्तर घंटे का आंदोलन 19 अप्रैल को Jharkhand बंद। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन समेत छात्र नेताओं ने उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय और नियोजन नीति की मांग को लेकर उन्नीस अप्रैल को Jharkhand बंद का आह्वान किया है। इससे पहले 17 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास का घेराव करेंगे। वहीं 18 अप्रैल को बंद की पूर्व संध्या पर मशाल जुलूस निकालेंगे। बुधवार को Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन के छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो, मनोज यादव, योगेश भारती व सूरज मंडल के साथ कई छात्र नेताओं ने बैठक की। बैठक में यह निर्णय लिया गया। बताया गया कि आपकी मांगों व हक अधिकार के लिए 17, 18, 19 अप्रैल को बहत्तर घंटे का आंदोलन करेंगे। तय किया गया है कि 60-40 वाली नियोजन नीति का विरोध करने के लिए वे लोग बड़ी संख्या में छात्रों के साथ सड़कों पर उतरेंगे। बैठक में छात्र संगठनों से इसमें शामिल करने की अपील करते हुए बताया गया है कि 17 अप्रैल को हेमंत सोरेन को कैबिनेट की बैठक होनी है। उस दिन मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने के लिए राज्य भर से छात्र Ranchi पहुंचे। वहीं 18 अप्रैल को मशाल जुलूस निकाला जाएगा। 19 अप्रैल को Jharkhand बंद करेंगे। इस मौके पर आदिवासी छात्र संघ के अध्यक्ष सुमित उरांव के साथ अन्य छात्र संगठनों के कई छात्र नेताओं ने सभी जिलों और ग्रामीण क्षेत्रों के छात्रों से कार्यक्रम में आने की अपील की है। Jharkhand में गर्मी तेज से बढ़ रही है। अधिकतम तापमान 40.7 डिग्री तक पहुंच चुका है। इसमें अभी और वृद्धि होने की संभावना है। मौसम विभाग की ओर से राहत भरी खबर यह है कि 13 अप्रैल से 16 अप्रैल तक आसमान में आंशिक बादल छाए रहेंगे। हालांकि इस दौरान बारिश की कोई संभावना नहीं है। चिंता बढ़ाने वाली खबर यह भी है कि इन्हीं तीन से चार दिनों में अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री वृद्धि हो सकती है, यानी 43 डिग्री के पार तापमान जा सकता है। इससे लोगों को चिलचिलाती गर्मी का एहसास होगा। बता दें, चाईबासा, गोड्डा और डाल्टनगंज का पारा 40 डिग्री के पार पहुंच चुका है। Jharkhand में कोरोना संक्रमितों की संख्या 100 के पार। Jharkhand में कोरोना मरीज फिर बढ़ने लगे हैं। बुधवार को इनकी संख्या 100 के पार चली गई है। बता दें, राज्य में एक दिनों बाद ऐसा हुआ है जब एक्टिव मरीजों की संख्या 100 के पार पहुंच गई। इससे पहले 27 सितंबर को राज्य में 100 से अधिक कोरोना मरीज थे। फिलहाल Ranchi समेत राज्य के 14 जिले कोरोना की चपेट में हैं। बता दें, Ranchi में पॉजिटिविटी दर 0.08 प्रतिशत है। Jharkhand में बुधवार को 27 नए संक्रमित मिले हैं। इसके साथ ही राज्य में एक्टिव मरीजों की संख्या 124 पर पहुंच गई। बता दें, दो मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Ranchi में 10 नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। इसके साथ ही Ranchi में कोरोना मरीजों की संख्या 48 पर पहुंच गई है।
Jharkhand में आठवीं बोर्ड की परीक्षा आज। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं की गुरुवार को आठवीं बोर्ड की परीक्षा होगी। ओएमआर सीट पर होने वाली परीक्षा में पाँच लाख पंद्रह हज़ार परीक्षार्थी शामिल होंगे। बता दें, Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है। जिला, प्रखंड व अनुमंडल मुख्यालयों में इसके परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। परीक्षा की अवधि के बाद छात्र छात्राओं को मध्याह्न भोजन भी मिलेगा। इसके लिए Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण के निदेशक एन कुमारी पासी ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को निर्देश दे दिया है। आठवीं की परीक्षा दो पाली में होनी है, नौ बजकर पैंतालीस मिनट से एक बजे तक, वहीं दूसरी पाली दो से लेकर पाँच बजकर पंद्रह मिनट तक होगी। पहली पाली में हिंदी, अंग्रेजी और अतिरिक्त भाषा विषय में से कोई एक विषय की परीक्षा होगी, जबकि दूसरी पाली में गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान विषय की परीक्षा होगी। बता दें, परीक्षार्थियों को परीक्षा समाप्त होने के बाद स्कूल में ही मध्याह्न भोजन उपलब्ध कराया जाएगा। टिफिन के समय के लिए छात्र छात्रा लंच ला सकते हैं। धान बिक्री की दूसरी किस्त की राशि नहीं मिलने से किसान परेशान। Jharkhand के किसान इन दिनों बेहद परेशान हैं। परेशानी की वजह सरकार के पास बकाया राशि है। यह बकाया राशि इस साल धान बेचने के मद में सरकार के पास किसानों के करीब 160 करोड़ रुपए हैं। वर्ष 2022-23 खरीफ के लिए सरकार ने 15 दिसंबर से राज्य में किसानों से धान खरीदना शुरू किया था, जो आज तक जारी है। सरकार ने पहले लक्ष्य 8 लाख क्विंटल रखा, जिसके बाद में घटाकर 36 लाख क्विंटल कर दिया गया। प्रावधान के अनुरूप किसानों को धान बेचने के वक्त 50 प्रतिशत और उसके बाद तीन महीने के अंदर शेष 50 प्रतिशत राशि का भुगतान करना था। लेकिन हालात यह है कि राज्य में एक तो धान खरीद में देर से शुरू हुई, वहीं दूसरी ओर जो भी धान खरीदी गई उसके पैसा का अभी तक पूरा तरह से किसानों को भुगतान नहीं हुआ है। लाठीचार्ज के खिलाफ भाजपा का मौन जुलूस। मंगलवार को प्रोजेक्ट भवन घेराव कार्यक्रम के दौरान भाजपा कार्यकर्ताओं पर हुई लाठीचार्ज के खिलाफ भाजपा ने बुधवार को काला दिवस मनाया। प्रदेश से मंडल स्तर तक भाजपा कार्यकर्ताओं ने काला बिला और काली पट्टी बांधकर लाठीचार्ज की घटना का विरोध जताया। बता दें, देर शाम महानगर भाजपा ने Ranchi के हरमू चौक से मौन जुलूस निकाला। माथे और मुंह पर काली पट्टी बांधकर भाजपा के कार्यकर्ता हरमू चौक पर जमा हुए। यहां मुख्यमंत्री के सांकेतिक पुतले की शव यात्रा निकाली गई। अरगोड़ा चौक पर जाकर पुतला दहन भी किया गया। महानगर भाजपा के अध्यक्ष के के गुप्ता ने कहा है कि सरकार के इशारे पर कल लोकतांत्रिक तरीके से प्रदर्शन कर रहे भाजपा कार्यकर्ताओं को निशाना बनाया गया। पुलिस ने कार्यकर्ताओं को लाठी डंडे, आंसू गैस, रबड़ की गोली, पानी की बोतल, ईंट पत्थर निहत्थे कार्यकर्ताओं पर फेंक कर उन्हें रोकना चाहा। बारह दिनों बाद बनना शुरू हुआ जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र। Jharkhand के सभी नगर निकायों समेत पूरे देश में एक अप्रैल से जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं बन रहा था। बारह दिनों बाद बुधवार से एक बार फिर जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र बनना शुरू हो गया है। इससे लोगों को बड़ी राहत मिली है। बता दें, धनबाद नगर निगम में काम शुरू होने के महज कुछ घंटों में ही 150 जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र जारी कर दिए गए। इसमें अस्पताल के सौ और एसडीओ कार्यालय के 50 जन्म मृत्यु जारी किए गए हैं। दरअसल जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र सी O R G portal से लिंक है। सिर्फ Jharkhand ही नहीं बल्कि पूरे देश में इसी पोर्टल से जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र जारी होता है। बीते कुछ दिनों से इस पोर्टल को अपडेट करने की प्रक्रिया चल रही थी। जानकारी के अनुसार C R S O R G portal के माध्यम से बनने वाले सभी जन्म मृत्यु प्रमाण पत्रों को आधार नंबर से जोड़ा जाएगा। जी ट्वेंटी देशों के प्रतिनिधियों को संबोधित करेंगे गढ़वा के आलोक। इस वर्ष भारत विश्व के सबसे शक्तिशाली देशों के समूह जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है। इसी के तहत जी ट्वेंटी देशों के युवाओं के लिए युवा ट्वेंटी नामक कार्यक्रम का आयोजन Kalinga institute of industrial technology Bhubaneswar में किया जा रहा है। चौदह से पंद्रह अप्रैल को दो दिवसीय भुवनेश्वर में आयोजित होने वाले इस कार्यक्रम में भारत, यूके, यूरोपीय संघ और अन्य जी ट्वेंटी देशों के कई सांसद, प्रतिष्ठित शिक्षाविद, उद्योगपति, सफल उद्यमी, यूथ आइकॉन, स्पोर्ट आइकॉन, पद्म पुरस्कार विजेता आदि भाग लेंगे। बता दें, Jharkhand के लिए यह गर्व का विषय है कि गढ़वा जिले से पहली बार राष्ट्रीय युवा पुरस्कार प्राप्त आलोक कुमार चौधरी को भी इस अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम में एक स्पीकर के रूप में आमंत्रित किया गया। इस अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम में आलोक विभिन्न देश के युवाओं के बीच विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी पर अपना परामर्श प्रस्तुत करेंगे, जिससे भारत सहित इन सभी देश के युवाओं को लाभ प्राप्त हो सकेगा। Jharkhand में 1501 पदों पर होमगार्ड की भर्ती। Jharkhand में युवाओं के लिए बहुत ही अच्छी खबर सामने आ रही है। Jharkhand होम डिफेंस कॉर्प्स ने होमगार्ड पदों पर भर्ती के लिए उम्मीदवार से आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य उम्मीदवार Jharkhand गृह रक्षा कोर की आधिकारिक साइट के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। साथ ही बता दें कि इस भर्ती प्रक्रिया में कुल 1501 पदों को भरा जाना है। इसके लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया 25 अप्रैल से शुरू होगी और 9 मई 2023 को समाप्त होगी। बता दें कि जो भी उम्मीदवार होमगार्ड पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं उन्हें कक्षा सात की परीक्षा उत्तीर्ण करनी चाहिए। पंद्रह राज्यों के सीएम से अमीर हैं सीएम Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपने पड़ोसी राज्यों बिहार और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्रियों से ज़्यादा अमीर हैं। हेमंत सोरेन की संपत्ति ममता बनर्जी से पचास गुना तो बिहार के सीएम नीतीश कुमार से करीब अढ़ाई गुना अधिक है। बयालीस वर्षीय हेमंत सोरेन की कुल संपत्ति आठ करोड़ इक्यावन लाख चौहत्तर हज़ार एक सौ पंचानवे रुपये है। वहीं अढ़ाई लाख रुपए की उनकी देनदारी भी है। Ranchi से न्यू गिरिडीह के लिए चलेगी ट्रेन। राजधानी Ranchi से न्यू गिरिडीह के लिए शुरू हो रही इंटरसिटी एक्सप्रेस में विस्टाडोम कोच की व्यवस्था होगी। इसमें कांच की बड़ी बड़ी खिड़कियां रहेगी। इसकी छत भी पारदर्शी होगी। इसमें बैठकर यात्री ट्रेन से बाहर की वादियों का नज़ारा देख सकेंगे। यह ट्रेन जंगल, पहाड़ और गुफाओं के बीच से होकर गुजरेगी। Ranchi से टाटी सिलवे, बरकाकाना और कोडरमा होते हुए यह ट्रेन गिरिडीह पहुंचेगी। बता दें, राजधानी Ranchi से न्यू गिरिडीह के लिए इंटरसिटी एक्सप्रेस ट्रेन हर दिन चलेगी। यह ट्रेन टाटी सिलवे, बरकाकाना और कोडरमा होते हुए गिरिडीह जाएगी। इसके अलावा मेसरा, हजारीबाग शहर और धनबाद स्टेशन पर भी इसका ठहराव होगा।
राज्य के कई आईएएस अधिकारियों का तबादला। राज्य में कई आईएएस अधिकारियों का तबादला हुआ है, साथ ही कुछ अधिकारियों को अतिरिक्त प्रभार भी सौंपा गया। बता दें कि डॉक्टर अमिताभ कौशल समेत दो आईएएस अफसरों का तबादला हुआ है, साथ ही दो अधिकारियों को अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया। कार्मिक, प्रशासनिक और राजभाषा सुधार विभाग ने इससे संबंधित अधिसूचना भी जारी कर दी है। योजना एवं विकास विभाग Ranchi के सचिव डॉक्टर अमिताभ कौशल को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक सचिव खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामला विभाग Ranchi के पद पर नियुक्त एवं पदस्थापित किया गया है। Ranchi में नहीं होगी पानी की किल्लत। Ranchi नगर निगम ने गर्मी को देखते हुए स्वास्थ्य शाखा और जलापूर्ति शाखा की बैठक बुलाई थी, जहां गर्मी में पानी की समस्या का समाधान पर बातचीत की गई। बैठक में निगम ने प्लानिंग की है कि कैसे लोगों को पानी की किल्लत से राहत दी जाए। नगर निगम की इस बैठक में जिक्र किया गया है कि Ranchi नगर निगम में सही स्थिति में कुल पच्चीस सौ सात चापाकल है। वहीं एक सौ चौहत्तर डीप बोरिंग और तेरह सौ चौहत्तर मिनी डीप बोरिंग से Ranchi नगर निगम जलापूर्ति कर रही है। बढ़ती हुई गर्मी को देखते हुए खराब पड़े डीप बोरिंग और चापाकल की मरम्मत करवाए जाने का फैसला लिया गया। मरम्मत के लिए Ranchi नगर निगम की ओर से एक करोड़ की राशि खर्च की जाएगी। वहीं पूरे Ranchi नगर में दो सौ चार मिनी डीप बोरिंग कराई जाएगी। छऊ नृत्य के कारण सरायकेला की विदेशों में पहचान। स्थानीय बिरसा स्टेडियम में कला संस्कृति एवं पर्यटन विभाग द्वारा आयोजित तीन दिवसीय चैत्र पर्व के दूसरे दिन भी रंगारंग कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में ग्रामीण छऊ नृत्य दलों द्वारा प्रस्तुति किया गया। इसके अलावा Ranchi के सिली से आए महिला कलाकारों ने छऊ नृत्य प्रस्तुत कर खूब वाहवाही बटोरी। दूसरे दिन के कार्यक्रम का उद्घाटन प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश विजय कुमार द्वारा किया गया। लोगों को संबोधित करते हुए कहा गया कि छऊ नृत्य के कारण सरायकेला की पहचान विदेशों तक है। यहाँ के कलाकारों के कारण ही संभव हो सका है। चैत्र महोत्सव हर साल बृहद पैमाने पर हो। दूसरे राज्यों से आए कलाकारों का स्वागत के साथ शुभकामनाएं हैं कि उनकी ख्याति विदेशों तक हो और देश एवं राज्य का नाम रोशन हो। पीएलएफआई का एरिया कमांडर राटा गिरफ्तार। Jharkhand की राजधानी Ranchi से सटे खूंटी जिले की पुलिस ने People's Liberation Front of India PLFI के एरिया कमांडर राटा उर्फ रोहित तोपनो को गिरफ्तार कर लिया है। रनिया पुलिस ने उसके पास से एक पिस्टल, चार गोली, पीएलएफआई का पर्चा और चंदा काटने वाली रसीद बरामद किया। इसकी जानकारी बुधवार को खूंटी एसडीपीओ अमित कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दी है। खूंटी के एसडीपीओ ने बताया कि राटा उर्फ रोहित टोपनो अपने सदस्यों के साथ रनिया के उड़ीकेल, खेरकई, बेलसिया, जराकेल आदि गांवों में भ्रमणशील था।
सचिवालय घेराव मामले में बीजेपी नेताओं पर एफआईआर। Jharkhand में हेमंत सोरेन सरकार की नीतियों के विरोध में भाजपाइयों के हल्ला बोल और सचिवालय घेराव कार्यक्रम के दौरान मंगलवार को धुरवा में जमकर बवाल हुआ। प्रदर्शन के दौरान बैरिकेडिंग तोड़ने को लेकर भाजपा कार्यकर्ताओं के पुलिस के साथ जमकर झड़प देखने को मिली। भाजपा कार्यकर्ताओं ने जहां सुरक्षा बलों पर पत्थरबाजी और पानी की बोतल फेंके, वहीं सुरक्षा बलों ने भी भाजपा कार्यकर्ताओं पर जमकर लाठियां बरसाई। भाजपा के इस प्रदर्शन के बाद अब Jharkhand पुलिस ने प्रदर्शन के दौरान कार्यकर्ताओं को पत्थरबाजी के लिए उकसाने समेत कई अन्य आरोपों में भाजपा के कई बड़े नेताओं के खिलाफ एफआईआर दर्ज किया। वहीं एफआईआर में राज्य के तीन पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी, अर्जुन मुंडा और रघुवर दास के नाम भी पुलिस ने दर्ज किया है। सीएम Hemant को जेल भेजने के बयान पर जेएमएम ने कहा माफी मांगे। भाजपा के सचिवालय घेराव कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को लेकर गोड्डा के भाजपा सांसद निशिकांत दुबे के बयान पर सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने आपत्ति जताई है। झामुमो ने इसके लिए भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी से माफी मांगने को कहा है। पार्टी नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने चेतावनी दिया है कि दोनों नेता माफी मांगे वरना झामुमो कानूनी कार्रवाई करेगा। भट्टाचार्य ने कहा है कि हेमंत सोरेन के पूरे परिवार को जेल भेजने और लोकपाल को लेकर धमकी देना गलत है। भाजपा के सांसद ने यह प्रमाणित किया है कि लोकपाल और चुनाव आयोग निशिकांत दुबे के एजेंडे पर काम करता है। झामुमो ने केंद्रीय गृह मंत्री से सवाल किया है कि आखिरकार सांसद को ऐसा कहने का अधिकार किसने दिया है। आयुष मिशन के तहत सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारियों की नियुक्ति करने वाला पहला राज्य बना Jharkhand. स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने कहा है कि Jharkhand पहला राज्य है जहां आयुष मिशन के तहत चार सौ पचासी सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारियों की नियुक्ति हुई है। रिक्त होने के बाद भी इस पदों के लिए आयुष चिकित्सक नहीं मिल रहे हैं। अगले चरण में शीघ्र ही 160 रिक्त पदों पर नियुक्ति होगी। अपर मुख्य सचिव ने बुधवार को राजकीय गव्य एवं मत्स्य निदेशालय के सभागार में नव नियुक्त सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारियों के पाँच दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम के उद्घाटन सत्र में ये बातें कही। यह प्रशिक्षण कार्यक्रम 16 अप्रैल तक चलेगा। टाटा सुमो से गोवंश की तस्करी करते दो युवक गिरफ्तार। Jharkhand के आदित्यपुर स्थित आरआईटी मोड़ के समीप बुधवार की रात लगभग 10 बजे आदित्यपुर थाना की पुलिस ने टाटा सुमो वाहन से गोवंश की तस्करी कर जमशेदपुर ले जा रहे वाहन को जब्त किया। इस वारदात में शामिल चालक समेत दो लोगों को गिरफ्तार किया है। वाहन में पांच गोवंशी थे। बता दें, जानकारी के अनुसार स्थानीय लोगों को सूचना मिली थी कि प्रतिदिन उड़ीसा से वाहनों में गोवंशियों को लाद कर तस्करी के लिए सरायकेला व जमशेदपुर क्षेत्र में ले जाया जा रहा था। संगठन के कुछ लोगों से मिली सूचना के आधार पर पुलिस ने बुधवार की रात नाकेबंदी की। इसके बाद आरआईटी मोड़ के समीप वाहन जांच अभियान चलाया गया।
जेल से निकली ममता देवी को न्याय यात्रा में जनसैलाब। पूर्व विधायक ममता देवी को कोर्ट के बेल मिलने के बाद बुधवार को कांग्रेस और उनके समर्थकों ने पूरे शहर में न्याय यात्रा निकालकर उनका स्वागत किया। चिलचिलाती धूप की बिना परवाह किए हजारों की संख्या में महिला पुरुष सभी समर्थक गाजे बाजे के साथ इस न्याय यात्रा में शामिल हुए। इसके साथ ही कार्यकर्ताओं ने यात्रा के दौरान जगह जगह आतिशबाजी कर जश्न मनाया। इस दौरान फूलों से सुसज्जित गाड़ी पर सवार पूर्व विधायक ममता देवी जनता का हाथ जोड़कर अभिवादन कर रही थी। उनके साथ में विधायक अंबा प्रसाद भी लोगों को अभिवादन कर रही थी। कोयला का अवैध कारोबार, प्रशासन ने साधी चुप्पी। Jharkhand बंगाल सीमा क्षेत्र के डाका गड्ढा के समीप कोयले का अवैध कारोबार किया जा रहा है। सीसीएल रजरप्पा के बंद खदानों से प्रत्येक दिन साइकिल एवं मोटरसाइकिल से अवैध कोयला ढोया जा रहा है। इस कोयले को सीमा क्षेत्र में जमा कर ट्रकों के माध्यम से बंगाल के बड़े शहरों में भेजा जा रहा है। इस अवैध कारोबार पर अंकुश लगाने का पुलिस प्रशासन का प्रयास अब तक विफल साबित हुआ है। हालांकि पुलिस प्रशासन कोयला के अवैध कारोबार पर चुप्पी साधते हुए कहा है कि मेरे क्षेत्र में यह कारोबार पूर्ण रूप से प्रतिबंधित है। इस अवैध कारोबार में लगे तस्कर प्रत्येक दिन लाखों कमा रहे हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.